Hello friends, welcome to my YouTube channel success competitive quiz के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में मैं आपको मैथ का सॉल्यूशन करवाऊंगा। 2015 का PREVIOUS YEAR के क्वेश्चन का सॉल्यूशन JAWAHAR NAVODAYA VIDYALAYA CLASS 6 के लिए है। तो जैसा कि आपको पता होगा कि मैंने वीडियो का पार्ट वन ऑलरेडी बना चुका हूँ 2015 का, ठीक है, मैथमेटिक्स का। तो अभी तक आपने नहीं देखा तो जाकर उसे देख लीजिएगा। इसके बाद ये वीडियो का पार्ट टू है, मैथ ही का है, 2015 का इसमें सॉल्यूशन कराया जाएगा। तो यहाँ पर मैथ आपका कंप्लीट हो जाएगा 2015 का। इसके बाद हम लोग रीजनिंग के सेक्शन पर भी बढ़ेंगे। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, ये जो वीडियो जो मैं आप बना रहा हूँ इसमें मैथमेटिक्स भी आपको देखने को मिलेगा और अगर टाइम मिला तो आगे आपको गद्यांश भी इसमें कराया जाएगा, क्योंकि गद्यांश के आपको उसको भी चैप्टर कवर करवाना ज़रूरी है, ठीक है। तो हम लोग बढ़ते हैं। तो वीडियो कल जो मैंने आपको वीडियो बनाया था तो वो पार्ट वन था और उसमें शायद 63 नंबर तक हो गया था, तिरसठ नंबर तक मैंने सॉल्यूशन करवा दिया था। अब आगे हम लोग चौंसठ नंबर यानी 64 नंबर से आगे बढ़ेंगे। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं और आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना है, ठीक है। चैनल को आपको सब्सक्राइब कर देना है। इसमें आपको और भी जितने भी जूनियर कंपटीशन के एग्ज़ाम है वो सब का भी आपको PREVIOUS YEAR का सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। न इसका मैं सिमुलतला का मैं ऑलरेडी सारा ईयर का मैं बना चुका हूँ, ठीक है। तो अगर सिमुलतला की आप तैयारी करना चाहते हो या अगला वैकेंसी जब सिमुलतला का आएगा तो उसका पहले से वीडियो हमारे चैनल पर उपलब्ध है, आप जाकर चैनल पर विजिट करिएगा और उसे देख लीजिएगा, ठीक है। तो आगे हम लोग नवोदय का टारगेट रखते हैं इसके PREVIOUS YEAR का, क्योंकि प्रीवियस, PREVIOUS YEAR से बहुत सारा क्वेश्चन भी पूछा जाता है, ठीक है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं और चौंसठ नंबर पर ध्यान देते हैं। देखिए चौंसठ नंबर आपको दिख रहा होगा क्वेश्चन, इसको दशमलव समतुल्य करना है, मतलब दशमलव में बदलना है, तो सिंपली कुछ करना नहीं है, ठीक है। ये दो लिखिए और भीतर में जो एक बटा दो, एक बटा चार, एक बटा आठ और एक बटा सोलह है, उन सभी का नीचे का एलसीएम ले लीजिए। तो जब आप एलसीएम लीजिएगा तो सोलह आ जाएगा, ठीक है। और इसे आप सिंपली कैलकुलेट कर दीजिए, आपको भिन्न का जोड़ आता होगा, ठीक है। तो जब आप ऊपर का कैलकुलेशन करिएगा तो ये आ जाएगा ऊपर में पंद्रह और नीचे में सोलह आ जाएगा, ठीक है। तो दो आठ ही सोलह कैंसिल हो गया, यानी कितना आ गया पंद्रह बटा आठ। पंद्रह बटा आठ कहने का मतलब हो गया एक दशमलव आठ सात पाँच, ठीक है। सिक्सटी फोर मैं पहले वीडियो में करवा चुका हूँ, ठीक है। तो सिक्सटी फाइव से हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए इसको आपको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हमको काम किसका करना है, तो भाग का काम करना है। तो देखिए यहाँ पर एक सौ चौबीस गुना चार, तो इसे आप गुना करके यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। तो एक सौ चौबीस को चार से गुना करिएगा तो चार सौ छियानवे हो जाएगा। उसके बाद माइनस तीन है तो माइनस तीन लिख दीजिए। और फिर जब आप भाग दीजिएगा ना, एक सौ अठारह को दो में भाग लगाइएगा तो उनसठ आ जाएगा, ठीक है। बस सिंपली आप इसे कैलकुलेट कर लीजिए, इन दोनों को जोड़िए और इसमें घटा दीजिए। तो जब आप पूरा करिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा फाइव फाइव टू, ठीक है। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा पाँच सौ बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए छियासठ नंबर पर आ जाइए। छियासठ नंबर में सिंपली सॉल्व करना है। तो देखिए ये तो आपको भी करने के लिए आता होगा, लेकिन मैं आपको शॉर्टकट स्मार्ट तरीका बताता हूँ क्या करिएगा। पहले काम होता है किसका, छोटी ब्रैकेट का मतलब इसका काम करना है, ठीक है। तो सब इतना दूर तो आपको उतारते चल जाना है, ठीक है। इतना दूर तक तो आपको सिर्फ आपको नोट डाउन करते चल जाना, बाकी मेन काम आपका ब्रैकेट का है। तो मैं आपको क्या करता हूँ ना, ये मैं लिखूंगा नहीं इतना दूर तक, इतना दूर तक मैं नहीं लिखूंगा, इतना दूर तक मुझे लिखना नहीं है, क्योंकि उसका क्रिया हम लोग अंत में करेंगे। मेन आपका यहाँ से शुरू होगा, यहाँ से लास्ट से, ठीक है। तो हम यहीं लास्ट से समझिएगा, लिखा हुआ है तीन बटा सात माइनस चार बटा इक्कीस। सिंपली आप इसे सॉल्व करिएगा ना, तो जब आप सॉल्व करिएगा तो आपका आ जाएगा पाँच बटा इक्कीस, ठीक है। जब ये सॉल्व हो गया, जब यहाँ पर ये सॉल्व हो गया ना, तो उसके बाद दो बटा सात है, ठीक है। तो उसके बाद इस तरह से कुछ बच जाएगा, दो बटा सात माइनस पाँच बटा इक्कीस। अब हमको इसको सॉल्व करना है टोटल को। तो जब आप टोटल को सॉल्व करिएगा तो आपका आ जाएगा एक बटा इक्कीस, ठीक है। आप कुछ करना नहीं, जब एक बटा इक्कीस आ गया ना, तो ये आपको जो आगे वाला जो सेक्शन जो दिखाई दे रहा है दो बटा तीन, ठीक है, और प्लस सात बटा बारह, ठीक है, इतना दिखाई दे रहा है, और ये बीच में माइनस है। सिंपली बस इसका कैलकुलेशन आपको कर देना है। तो इसका कैलकुलेशन जब आप लोग करिएगा, आपको भिन्न का जोड़ घटाव आता होगा, तो ये आ जाएगा एक सौ एक बटा चौरासी आ जाएगा, ठीक है। देखिए जगह नहीं है, इसी कारण से मैं टोटल लिख नहीं रहा हूँ, ठीक है। बस सिंपली आपको स्मार्ट तरीका बता रहा हूँ कि पहले क्या करना है, ठीक है। तो इतना दूर तक मेरा आ गया, यानी एक सौ एक बटा चौरासी आ गया, मतलब इतना दूर का काम ख़त्म हो गया। बाकी आपका इतना बचा है तीन बटा सात माइनस बारह बटा एक सौ एक, ठीक है। तो हम लोग लिख देते हैं, ठीक है। तो क्या क्या हमको लिखना है, तीन बटा सात, आगे वाला पोर्शन लिखिए, तीन बटा सात माइनस बारह, ठीक है, बारह बटा एक सौ एक, और इधर क्या बचा था एक सौ एक जो मैंने सॉल्यूशन करके लाया था, एक सौ एक बटा चौरासी। बस सिंपली आप इसे कैलकुलेट कर दीजिए, तो बारह सत्ते चौरासी कैंसिल हो गया, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा एक सौ एक से एक सौ एक कैंसिल हो गया, मतलब तीन बटा सात और माइनस यहाँ पर एक बटा सात। बस इससे सिंपली आप कैलकुलेट कर लीजिए, तो तीन में से एक गया दो, मतलब दो बटा सात। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा दो बटा सात, ठीक है। तो बस यही स्मार्ट तरीका लगाना, पीछे से सॉल्व करते जाइए, बाकी आगे वाला तो आपको टू कॉपी लिख ही देना है, ठीक है। इसी कारण से मैंने आगे वाला लिखा नहीं, हम लोग पीछे से कैलकुलेशन करते चले गए हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 67 नंबर में कह रहा है एक कक्षा के 40 विद्यार्थियों में से 36 विद्यार्थी गणित में पास हो गए, ठीक है, कितने विद्यार्थी गणित में फेल हो गए हैं? तो फेल का परसेंटेज निकाल देना है, ठीक है। तो सिंपली कुछ करना नहीं है, 40 में आप 36 क्या करिएगा, घटा दीजिए, 40 में 36 घटा देना है तो कितना बचेगा, 4 बचेगा। बस इसी का परसेंटेज निकाल दीजिए। टोटल नीचे में लिखाता है 40 और परसेंट में बदलने के लिए 100 से एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, 4 से 4 कैंसिल हो गया, यानी इस सवाल का सही जवाब आ जाएगा 10%, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 68 नंबर में क्या करना है, 45 का अभाज्य गुणनखंड निकालना है। तो सिंपली आप इसे चेक कर लीजिए कि किसको गुणा करने पर 45 आता है। तो ये देखिए क्या लिखा हुआ, दो का क्यूब गुना पाँच है, तो दो का क्यूब आठ होता है, ये पाँच, तो आठ पचे चालीस, मतलब ये तो होगा नहीं, ठीक है। इसको आइए, इस लिखा हुआ है तीन का स्क्वायर गुना पाँच है, तो देखिए तीन तिया नौ गुना पाँच यानी नौ पचे पैंतालीस, तो पैंतालीस इसमें आ रहा है। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। बाकी इन दोनों में भी आने वाला नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आगे कह रहा दो अभाज्य संख्याओं का लसा किसके बराबर होता है, तो गुणनफल के बराबर होता है। जैसे मान लीजिए आपको मैंने आपको मैंने कहा कि दो और तीन का एलसीएम निकालिए, तो आप क्या करते हो, ठीक है, आप तो गुणनफल ही करते हो ना, तीन दूनी छः, तो बस वही पूछ रहा है कि किसके बराबर होता है, तो गुणनफल के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको हल करके बताना है, चार पूर्णांक तीन बटा चार माइनस दो पूर्णांक एक बटा दो, तो तोड़ दीजिए, चार चौके सोलह, सोलह तीन उन्नीस, यानी उन्नीस बटा चार आ जाएगा पहला में, माइनस दो दूनी चार एक पाँच, यानी पाँच बटा दो। बस सिंपली आप इसे कैलकुलेट कर लीजिए, चार एलसीएम हो जाएगा, यहाँ पर उन्नीस हो जाएगा और यहाँ पर दो दूनी चार, ये दोनों को भाग दीजिएगा और फिर पाँच दूनी दस, तो उन्नीस में दस जाएगा तो कितना बचेगा, तो नौ बचेगा, नौ बटा चार, ठीक है। नौ बटा चार कहने का मतलब दो पूर्णांक एक बटा चार, ठीक है। देख लीजिए किस ऑप्शन में है, तो तीन नंबर है, तो तीन नंबर इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे क्या कह रहा है, इतना कम वैल्यू दिया हुआ है तो आपको इतना का वैल्यू बताने के लिए कह रहा है कि कितना होगा, ठीक है। तो सिंपली आप क्या करिएगा, कुछ करना नहीं है, देखिए क्या करिएगा। चलिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सिंपली आपको भाग करके बताना है कि कितना आएगा इसका। तो बयालीस दशमलव चार लिखा हुआ, अब भाग में लिखा हुआ है कितना, टू पॉइंट सिक्स फाइव, ठीक है। देखिए ध्यान दीजिएगा, इसका दशमलव जाएगा ऊपर यानी हंड्रेड का रूप ले लेगा, और इसका दशमलव जाएगा नीचे यानी ये दस का रूप ले लेगा। जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, यानी ऊपर में कितना आ गया बयालीस चालीस, ठीक है। ये दस को गुना करिएगा ना, ठीक है। अब सिंपली आपको कुछ करना नहीं है, ठीक है। देखिए क्या क्या आया जो मैं आपको लिख कर बताता हूँ, ठीक है। ऊपर में आ गया फोर टू फोर ज़ीरो और नीचे में आ गया टू सिक्स फाइव, ठीक है, इतना आ गया। बस भाग दीजिएगा तो ये सोलह बार में कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। कितना बार में कैंसिल हो जाएगा, सोलह बार में ये कैंसिल आ जाएगा, ठीक है। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा सिक्सटीन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा निम्नलिखित में कौन सा भिन्न जीरो के निकटतम है, मतलब जीरो के लगभग बराबर है, है ना। तो सिंपली आपको पाँच बटा बारह दिया हुआ है, उसको दशमलव में चेंज करिएगा। पाँच बटा बारह दिया हुआ है, जब हम लोग उसे दशमलव में चेंज करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आएगा जीरो दशमलव, भाग दीजिएगा तो बारह को पाँच में भाग दीजिएगा तो जीरो पॉइंट फोर हो जाएगा। उसके बाद दो बटा तीन है तो दो बटा तीन को आप भाग दीजिएगा तो जीरो पॉइंट सिक्स आएगा। उसके बाद आगे क्या लिखा हुआ है, पाँच बटा छः, तो पाँच बटा छः को भाग दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट आठ, ठीक है। उसके बाद हम लोग अगला कौन है, तीन बटा चार, ठीक है। तीन बटा चार को भाग दीजिए तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव। भाग देने के लिए आता होगा, सिंपली भाग दीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि कौन जीरो के नज़दीक है। देखिए ना, जीरो के नज़दीक कौन है, तो यही तो लगता है जीरो के नज़दीक है, ठीक है, क्योंकि ये चार है जीरो पॉइंट फोर, यानी इसका आंसर आ जाएगा पाँच बटा बारह। तो शून्य के निकटतम संख्या हो जाएगा पाँच बटा बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। कह रहा लुप्त संख्या ज्ञात करिए, मतलब बीच में आपको भरना है कि क्या यहाँ पर फिलअप होगा। तो देखिए इस सेक्शन पर ध्यान दीजिए कैसे किया है गुना। तो सबसे पहले ये यहाँ पर एक और ये पाँच दोनों को गुना किया है और आगे में लिख दिया है पाँच। फिर देखिए इस तरह से देखिएगा, ये ऐसे चार दूनी आठ, तो इस तरह से आठ लिख दिया है। और फिर इस तरह से देख लीजिएगा, इस तरह से लिखा हुआ है दो दूनी चार, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, दो दूनी चार, तब जाकर ये बन गया फाइव एट फोर। तो उसी तरह का दिमाग आपको इसमें लगा देना है, कुछ करना नहीं है, ठीक है। सबसे पहले हमें क्या करना है, तो सबसे पहले आप क्या करिएगा, पहले तो आप छः इकाई छः इस तरह से गुना हो जाएगा ये और ये, ठीक है, सिक्स हो जाएगा। फिर आप करिएगा तीन गुना तीन, इसमें तीन, तीन गुना तीन, देखिए एक सेकेंड, यहाँ पर सिक्स तो हो गया, ऑप्शन में भी देख लीजिए सिक्स सेवन एट होगा, है ना, सिक्स सेवन एट। तो पहले तो इस तरह से सिक्स हो जाएगा, ठीक है। फिर ऐसे कर लीजिए सात इकाई सात और फिर हो जाएगा चार दूनी आठ, ठीक है, यानी सिक्स सेवन एट, ठीक है। तो बस इस तरह से गुना कर लेना और कुछ करना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी फोर नंबर पर कह रहा है कि निम्नलिखित आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है, ठीक है। मतलब ये जो आपको सेक्शन दिख रहा है ना, इसी का आपका क्षेत्रफल निकालना है ये, ठीक है। तो आप एक काम करिएगा कि सबसे पहले आप पूरा का क्षेत्रफल निकाल लो, ठीक है। ये जो दिया हुआ है ना रेक्टेंगल, पूरा का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो देखिए आपका क्या दिया हुआ, ये आठ दिया हुआ है और ये बारह दिया हुआ है, तो आठ गुना बारह कर लीजिए, टोटल का क्षेत्रफल निकल गया। और उसमें घटा लीजिए, देखिए नी इसका इसका क्षेत्रफल, ठीक है, तो यानी तीन गुना आठ, ठीक है, तो बताइए बारह आठ छियानवे हो गया, माइनस आठ दिया चौबीस हो गया। घटा कर बताइए कितना होगा, तो घटाइएगा तो सेवेंटी टू आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है कि निम्न आकृतियों में कौन सी आकृति ऐसी है जिसका क्षेत्रफल आठ वर्ग मीटर है तथा परिमाप बारह मीटर है, प्रत्येक छोटे वर्ग की भुजा एक मीटर है। तो बारी बारी से ऑप्शन पर चलेंगे, ठीक है। आप एक ही ऑप्शन चेक करिए ना, आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर जो आपको दिख रहा होगा लंबाई के, देखिए लंबाई में कितना बॉक्स है इस तरह से, तो one two three, one one two three, ठीक है, तो थ्री लिख देंगे। और नीचे इसे चौड़ाई के हिसाब से देख लीजिए तो वन टू, तो तीन दूनी छः हो गया क्षेत्रफल। जबकि क्षेत्रफल बोल रहा है कि आठ आना चाहिए, तो पहला नंबर तो ऑप्शन होगा नहीं, ठीक है। अब हम लोग सेकंड नंबर ऑप्शन में चलते हैं। तो सेकंड नंबर भी उसी तरह से चेक कर लीजिए, लंबाई के समानांतर देखिए कितना बॉक्स है, तो वन टू थ्री फोर यानी फोर बॉक्स है, ठीक है। फिर आप चौड़ाई के समानांतर देख लीजिए एक और दो यानी चार दूनी आठ है। अब आपको कुछ चेक करने का ज़रूरत नहीं है, आठ इसी में आ रहा है, बाकी इन दोनों में आठ आने वाला नहीं है और ना ही पहला नंबर में आठ आने वाला है, ठीक है। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा सेकंड नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर मैथ का सेक्शन कंप्लीट हो गया है। इसके बाद आपका गद्यांश है, तो करीब आपका लगता है चार पाँच गद्यांश होगा, ठीक है। तो गद्यांश आप पढ़ लीजिएगा, मैं आपको आंसर बता देता हूँ, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर पढ़कर अगर बताऊँगा आंसर तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको आंसर को टिक कर देता हूँ, बाकी आप गद्यांश जरूर पढ़ लीजिएगा कि किस प्रकार का इसमें और स्टोरी वगैरह दिया हुआ है, ठीक है, पढ़िएगा ज़रूर। पहला अनुच्छेद है, ठीक है, यहाँ पर इसका क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, तो मैं आपको आंसर सिर्फ बता देता हूँ, ठीक है। इंद्रधनुष प्रायः दिखाई पड़ते हैं, तो सेवेंटी सिक्स का आंसर हो जाएगा एक नंबर, ठीक है, बरसाती तूफान के बाद। उसके बाद करा निम्नलिखित में कौन सा रंग इंद्रधनुष में नहीं होता है, तो सेवेंटी सेवन का फोर नंबर गुलाबी। नेक्स्ट, इंद्रधनुष नहीं दिखाई देते हैं, तो अठहत्तर का तीन हो जाएगा तरन ताल में। उसमें देखिएगा, पढ़िएगा पैसेज को तो उसमें लिखा हुआ है।
दोहरे इंद्रधनुष के बारे में बताना है, तो 79 का दो नंबर हो जाएगा, दो धनुषाकृतियों के होते हैं, ठीक है, दो सेकंड नंबर हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रवर्तित होता है, प्रवर्तित का मतलब क्या होता है वो आपको बताना है। तो 80 का तीन नंबर होता है, लौटाया जाता है। नेक्स्ट, कबूतर, कबूतर के बारे में ये बताया है, ठीक है, तो इस पैसेज को, अनुच्छेद को जरूर पढ़ लीजिएगा। पहला कह रहा है कि लोग कबूतर के बारे में आमतौर पर क्या समझते हैं, तो ना समझ समझते हैं, सेकंड नंबर। उसके बाद कह रहा है कि चेर आमी नाम था, चेरामी किसका नाम था, तो कबूतर का नाम था, ठीक है। उसके बाद कह रहा है पक्षियों को सेना द्वारा प्रशिक्षित किया गया था, तो महत्वपूर्ण संदेश ले जाने के लिए पहला नंबर हो जाएगा। चलिए और देख लेते अभी और क्वेश्चन होगा। चौरासी नंबर में कह रहा है इसमें कि चेरामी को सम्मानित किया गया था, तो एक सौ चौरानवे सैनिकों को बचाने के कारण, ठीक है, इसने जान बचाई थी एक सौ चौरानवे सैनिक का, ठीक है, द्वितीय विश्व युद्ध में। आगे कह रहा है जान बचाना का मतलब क्या होता है, तो पचासी का सही आंसर हो जाएगा खतरे में जान बचाना का उल्टा पूछ रहा है, विपरा-, विपरीतार्थक, ठीक है, तो खतरे में डालना। उसके बाद देखिए अनुच्छेद तीन है, च्युइंगम के बारे में इसमें बताया है। तो चलिए हम लोग छियासी नंबर में आते हैं। छियासी नंबर में क्या क्या कह, क्या कह रहा है, च्युइंगम की खोज किसने की, तो छियासी का दो नंबर होगा माया लोगों। चिकल इकट्ठा करने वाले मजदूर का क्या नाम है, तो सतासी का तीन नंबर हो जाएगा चिकलेरो, मजदूर को चिकलेरो बोलते हैं। उसके बाद कह रहा है कि चिकल के टुकड़े कहाँ भेजे जाते हैं, तो अट्ठासी का दो नंबर हो जाएगा गम के कारखानों को। आगे कह रहा है चिकल में कुछ पदार्थ मिलाए जाते हैं जो केवल खाली स्थान को छोड़कर निम्नलिखित सभी कार्य करते हैं, तो नवासी का एटी नाइन का चार नंबर हो जाएगा चबाने योग्य बनाने। उसके बाद कह रहा है इस अनुच्छेद के लिए उपर्युक्त शीर्षक चुनिए, तो नाइन्टी का सही होगा चार नंबर चिंगम की, चिंगम की कहानी, ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। अब अनुच्छेद चार में आइए, जोरदार तरीका का अर्थ बताना है, तो इक्यानवे का एक नंबर होगा समझदारी पूर्ण तरीका। इनमें से कौन सा कथन सही है वो बताना है, तो नाइन्टी टू का दो नंबर हो जाएगा पढ़ना वीडियो गेम खेलने से अच्छा है, ठीक है। नाइन्टी थ्री पेपर बैक उस पुस्तक को कहते हैं, किस पुस्तक को कहते हैं, तो नाइन्टी थ्री का दो नंबर हो जाएगा जो सस्ती हो।
नाइन्टी फोर में कह रहा है कि पढ़ना हमारी सहायता करता है, तो चौरानवे का चार नंबर हो जाएगा मस्तिष्क के व्यायाम करने में। डिजिटल रीडर है तो इसके बारे में बताना है, तो पंचानवे का तीन नंबर हो जाएगा, जो डिजिटों को पढ़ता है उसी को डिजिटल रीडर कहते हैं। और लास्ट अनुच्छेद पाँच है, चट्टान के बारे में बताया है। अनुच्छेद को आप ज़रूर फॉलो करिएगा, ज़रूर पढ़िएगा। चट्टानें किससे बनती है, तो छियानवे का चार नंबर हो जाएगा खनिज से। खाने के नमक का अन्य नाम क्या है, तो संतानवे का तीन नंबर हो जाएगा हेलाइट। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा लौह का अच्छा स्रोत है, तो अंठानवे का तीन नंबर हो जाएगा पालक, आयरन पाया जाता है पालक में। और निन्यानवे नंबर में कह रहा है कि सबसे कठोर खनिज कौन सा है, तो निन्यानवे का चार नंबर हो जाएगा हीरा। ठीक है, ये जीके के जीके के क्वेश्चन में भी पूछा जाता है। ठीक है, और लास्ट आपका सौ नंबर है। देखिए बचाव का मतलब बताना है कि बचाव का मतलब क्या होता है, तो इसका ऑप्शन इसमें दो ही ऑप्शन दिया है। ठीक है, तीन और इधर इधर देखिए इधर है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये दो नंबर हो जाएगा, रोकना। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको 2015 का मैथ का, ठीक है, मैथ का पूरा सॉल्यूशन करवा चुका हूँ। और इसके अलावा जो गद्यांश है, मतलब अनुच्छेद का जो सेक्शन है, वो भी मैंने आपको कंप्लीट करवा दिया। ठीक है, इसके बाद रीजनिंग का सेक्शन बचा हुआ है 2015 का, तो उसे भी मैं आपको करवा दूंगा। तो आप वीडियो पर लगातार र-, लगे रहिएगा और देखिए शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि और सभी बच्चों को पता स-, चल सके कि PREVIOUS YEAR का सॉल्यूशन करवाया गया है। ठीक है, तो इसमें आपको PREVIOUS YEAR का पूरा साल का सॉल्यूशन मिलेगा। और PREVIOUS YEAR से बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जाता है, आप सिमुलतला कोई उठाकर देख लीजिएगा तो बहुत सारा क्वेश्चन आपको PREVIOUS YEAR का स-, उठा कर देता है। ठीक है, तो इसमें आपको सारा सॉल्यूशन करवा दिया जाएगा। बाकी अगर कुछ कमेंट वगैरह करना है तो बताइएगा। ठीक है, आप अपना कुछ अगर कुछ प्रॉब्लम होगा तो, तो वीडियो हम लोग यहीं तक रहने देते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।